अमस्कार आप देख रही है हर्याणों म्यूज एक्स्प्रेस और मैं हूँ आपके साथ दीशा आये रूप करते हैं इस वक्त की वड़ी खबर क्यों अम्बाला छामनी हलके की पक्की सड़कों को ब्यूटिफिकेशन के नाम पर कोड़ने की निंदा करते हुए इन अलों के पर्देश परवक्ता और अंकार सिंग ने कहा की ब्यूटिफिकेशन के नाम पर जन्धन की बरबादी हो रही है जन हित में यहाँ बरबादी रुकनी चाहिए अच्छी बनी पक्की सड़कों को ब्यूटिफिकेशन के नाम पर तोड़ने की बजाए जो सडके आज तक नहीं बनी या बहुत जरजर हालात में है उन्हें बनाया जाए ताकि जनता को राहत मिल सके पिछले 10 वर्षय में 7 करोड रुपय सडकों पर खर्च किये गए लेकिन आज एक भी सडक सबूत नहीं है कोई कोई सडक तो 10 वर्षय में 4 से 5 बार तक बन गई और किसी सडक को नगर परिशत आधी कारियों ने छुआ तक नहीं क्या कुछ कहा ओमकार जिग ने आप खुद ही सुन लीजिए अमबाला से हमारे एडिटर इंचीफ राजेंद्र भार्दवाज की रिपोर्ट पक्की बनिवी सडक है और यह देखिए सडक जेसी भी से तोड़ी जा रही है तोड़ी क्यों जा रही है सिर्फ लिपिष्टिक बिंदी लगाने के लिए सिर्फ ब्यूटिफिकेशन के नाम पर अमबाला चावनी का सत्यानास हो रहा है जनता के पैसे की सिर्फ और सिर्फ परबादी हो रही है हो कह रहा है आज है दिखिए जर्फ पक्की बनिवी टैली वाली सडक जिसके बार में कहा गया था यह पचास साल तक चलेंगी यह पक्की सडक को तोड़ा जा रहा है और मेरे को समझ नहीं आ रहा कि हमाला चावनी का विकास पागल हो गया क्या सडक को क्यों तोड़ा जा रहा है मैं इसके बारे में यह मोद्या को जो पिछले ही हो थे उनको लिखत में भी देखे आ था कि आप पक्की सडके मा तोड़ो इनकी जिगा कोई दूसरी सडक बना लो लेकिन क्या चाहता है यहां का परशाशन और यहां का सत्तादारी नेता यह जनता को तै करना है कि आप किन चक्रों में गूम रहे हो हमारे को रोजगार देने के बिजाए क्यों पक्की मनी सडकों को तोड़ कर दूसरी सडके बनाने की कोशिश की जा रही है क्या कारण है क्या ठेकेदारों का कारण है कमिशन बाजी का कारण है रिश्वत को रही ह यह जनता तैक करेगी, जनता के दरबार में मसला, जनता बताएगी क्यों तोड़ी जारी है सरकेश